जी हाँ दोस्तों हमारे यूटूब चैनल सुपर एक्सलमेशन चीटोरियल पर आपका स्वागत है आज हम यहाँ जेनरल एविलिटी टेस्ट का कुछ इंपॉन्टेंट अब्जेक्टिव कोश्चन स्वल्व करेंगे जो इंडियन आर्मी से संबंदित होगा जो आपके आने वाले अगले एक्जामिनेशन एंडिये 2021 सेकंड एक्जाम और स्टीए 2021 सेकंड एक्जाम के लिए इंपॉन्टेंट सावित होगा तो आईये दोस्तों बिनादिर के हुए स्टार्ट करते हैं तो कोश्चन नमर एक देखे दोस्तों इन विचेर इंडियन आर्मी वाज स्टि 47 तो इनडियन आर्मी भारतिये थल सेनाकी स्ठापना कब की गई थी इसका हिंदी हुआ तो भारतिये थल सेनाकी स्ठापना 1895 में की गई थी इसलिए कोश्चन नमबर एक का इंसार आप का ऑफ औ circular ॉप्चन नमबर एक हो जाएगा अब अगले कोश्चन पर चलते हैं अब अगले question, question number 2 देखिए number of commands of Indian army currently employed मने भारतिय थल सेना के बरतमान में कितने कमान है option A 8, option B 5, option C 6, option D 7 तो भारतिय थल सेना के करेंट में 7 कमान है इसलिए question number 2 का answer आपका D हो जाएगा 7 कमान है अब अगले question पर चलते है question number 3 देखिए Headquarter of Eastern Command of Indian Army मतलब भारतिय थल सेना के पुर्वी कमान का मुख्याले कहा है option A दीमापूर, option B कोलकता, option C गुबहाटी, option D गंग्टॉक तो भारतिय थल सेना के पुर्वी कमान का मुख्याले कोलकता है Headquarter of Eastern Naval Command of Indian Army is कोलकता at कोलकता, तो question number 3 कहन सार आपका option number B हो जाएगा अब question number 4 देखिए दोस्तो, question number 4 देखिए Headquarter of Northern Command of Indian Army मतलब भारतिय थल सेना के उत्री कमान का मुख्याले जो 4 को option दिया हो इसमें कहा है, option A उधामपूर, option B पठान कोट, option C स्रीनगर, option D जमुई तो भारतिय थल सेना के उत्री कमान का मुख्याले आपका उधामपूर है इसलिए question number 4 का answer आपका option number A हो जाएगा Northern Command of Indian Army, Headquarter of Northern Command of Indian Army at उधामपूर अब अगले question पर चलते हैं अब question number 5 देखिए Headquarter of Western Command of Indian Army मतलब भारतिय थल सेना के पच्चमी कमान का मुख्याले कहां है Headquarter of Western Command of Indian Army भारतिय थल सेना के पच्चमी कमान का मुख्याले कहां है option A अमबाला, option B पाटियाला, option C चंदिगड, option D जैपूर तो Headquarter of Western Command of Indian Army at चंदिगड तो इसलिए question number 5 का answer आपका option number C हो जाएगा answer अब अगले question पर चलते हैं अब question number 6 देखिए question number 6 Headquarter of Southern Command of Indian Army मतलब भारतिय थल सेना के दच्चनी कमान का मुख्याले कहां लोकटेड है option A चंदिगड, option B मैसूर, option C मुंबाई, option D पूने तो भारतिय थल सेना के दच्चनी कमान का मुख्याले पूने में इस्तित है यानिकि Headquarter of Southern Command of Indian Army at पूने इसलिए question number 6 का अंसर आपका option number D हो जाएगा अब question number 7 देखिए Headquarter of Southwestern Command of Indian Army मतलब भारतिय थल सेना के दच्चनी पच्च्चमी कमान का मुख्याले कहां इस्तित है option A ग्वालियर, option B भोपाल, option C बीकानेर, option D जैपूर तो भारतिय थल सेना के दच्च्चनी पच्च्चमी कमान का मुख्याले आपका जैपूर में इस्तित है Headquarter of Southwestern Command of Indian Army at जैपूर इसलिए question number 7 का अंसर आपका option number D हो जाएगा अब question number 8 देखिये Headquarter of Training Command of Indian Army option A हैदराबाद, option B सिमला, option C मथूरा, option D आगरा तो Headquarter of Training Command of Indian Army at सिमला इसलिए question number 8 का अंसर आपका option number B होगा अंसर अब question number 9 पे आईए A smallest unit of Indian Army called मतलब भारतिय थल सेना के सबसे छोटी unit को क्या कहा जाता है option A, Vatalion, option B, Company, option C, Platon, option B, Section तो भारतिय थल सेना के सबसे छोटी unit को A smallest unit of Indian Army called Section इसलिए question number 9 का अंसर आपका option number D अंसर होगा अब question number 10 और आखरी question पे आईए Headquarter of Central Command of Indian Army मतलब भारतिय थल सेना के मध्ध कमान का मुख्याले का है option A, लखनाव, option B, जैपूर, option C, पटना, option D, मुंबई तो भारतिय थल सेना के मध्ध कमान का मुख्याले आपका लखनाव में है इसलिए question number 10 का answer आपका option number E होगा दोस्तो अगर हमारा वीडियो आपके लिए important और useful लगा हो तो वीडियो को like करिएगा और share करिएगा और अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दिजेगा जहीं दोस्तो अब हम अगले वीडियो मिलते हैं होगा